हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे एक और नए लर्निंग वीडियो के अंदर। दोस्तों आज का ये जो वीडियो होने वाला है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आपने मार्केट में बहुत बड़ा नुकसान कर दिया है या फिर अभी भी आप प्रॉफिट की बजाय मार्केट में नुकसान ही ले रहे हो तो ये वीडियो आपको एक बार ज़रूर देख लेना चाहिए। मेरे से बहुत सारे ट्रेडर्स ने ये सवाल पूछा था कि क्या हम बहुत सारे सालों से हम लोग जो है नुकसान कर रहे हैं, कोई लोग जो है दो साल से, कोई पाँच साल से जो है मार्केट में नुकसान कर रहे थे, तो क्या उन लॉसेस को जो है रिकवर किया जा सकता है? क्या कोई एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाई जा सकती है जिसके द्वारा हम सारे लॉसेस को रिकवर कर सकते हैं? तो मेरा जवाब है हाँ, क्योंकि देखो आज के इस वीडियो के अंदर में जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ, अगर आप उसको सही से फॉलो कर लेते हो तो आराम से अपने सारे लॉसेस को भी रिकवर करने वाले हो और एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर की जर्नी भी शुरू करने वाले हो। सो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाले वीडियो जो है आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। अब चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे और समझते हैं कि किस प्रकार से आप अपने सारे लॉसेस को स्टेप बाय स्टेप जो है इन प्रोसेस को फॉलो करके रिकवर कर सकते हो। सबसे पहली चीज़, ठीक है, सबसे पहली चीज़ कि ये जो लॉसेस आप रिकवर करोगे इसको रिकवर करने में कितना टाइम लगता है। तो देखो मेरा जवाब इसमें ये होगा कि वो डिपेंड करेगा आपका कैपिटल कितना है, आप जो है कितना टाइम मार्केट को देते हो और किस तरीके से मार्केट को एनालाइज करते हो। क्योंकि एक दिन में भी आपका जो है एक अच्छा ट्रेड जो होता है वो अपना जो कैपिटल होता है उसको हंड्रेड परसेंट आर ओ आई आप जो है मार्केट से निकाल सकते हो। और आप चाहो तो आप अपना एक साथ जो कैपिटल होता है उसको एक एक ट्रेड में अपना स्वाइप भी कर सकते हो। तो वो डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से आपका जो ट्रेडिंग का स्टाइल है उसके ऊपर में डिपेंड करेगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है, जो भी लाइव मार्केट का अपडेट रहता है, अगर कोई आपको समस्या है, जो भी आपकी क्वेरीज है, यहाँ आकर के मेरे से आप पूछ सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिख रहा होगा, जो भी लाइव मार्केट का अपडेट है यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप परेशान हो, कुछ भी चीज़ें नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पर जाकर के मैसेज कीजिए और इसके अंदर में आप जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। दूसरा चीज़ कि जब भी हम लोग लॉस रिकवर करने की बात करते हैं, ठीक है, पहली चीज़ मैंने आपको बताई। दूसरी चीज़, हम लोग जब मार्केट में लॉस रिकवर करने आते हैं, ठीक है, तो उसके साथ में हमारे पास में एक प्रॉपर सेटअप चाहिए होता है, ठीक है। तो सेटअप के अंदर में हम लोग जो है किस तरीके से बात करने वाले हैं वो हम लोग आगे देखते हैं। देखो मार्केट में जब भी आप जो है ऑप्शन बाइंग करते हैं, ठीक है, जो कि ज़्यादातर ट्रेडर जो है ये ऑप्शन बाइंग करते हैं और ऑप्शन बाइंग में ही ज़्यादातर जो है ट्रेडर नुकसान करते हैं। आपको ये चीज़ पता होगा कि जो ऑप्शन सेलर होता है ना वो 70% जो है प्रॉफिट करता है मार्केट से, है ना, 70% प्रॉफिट करता है और 30% ही ऐसा चांस होता है जहाँ पर कि ऑप्शन बायर जो है पैसा बनाता है। तो इस चीज़ को हमें आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट में जो ज़्यादातर पैसा बनाता है ना वो सेलर बनाता है। अगर आपने ऑप्शन सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ट्रेड लिया है तभी आप जो है प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे। तो जो हमारा सेटअप होगा वो सेलर के बेस पे होगा, न कि बायर के बेस पे। मैं आपको आगे समझाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप जो है सेलर के बेस पे अपना सेटअप बना सकते हो। एक एक चीज़ें सारी डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काम का होने वाला है आपके लिए। सो इस चैनल को आप जो है सब्सक्राइब जरूर कर लिए, ठीक है, क्योंकि 70% लोग जो है चैनल को देखते तो हैं लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तीसरी चीज़ जो कि आपको सबसे ज़्यादा काम में आने वाली है और वो ये होती है कि देखो, प्रॉफिट हर एक ट्रेडर करता है, हर एक ट्रेडर प्रॉफिट करता है, लेकिन वो प्रॉफिट बुक नहीं करता है। आपकी भी शायद कहीं ना कहीं ये गलती रही होगी कि मार्केट में आपके पास में प्रॉफिट मार्केट ने दिया है आपको, लेकिन आपने जो छोटा प्रॉफिट होता है, जो स्मॉल प्रॉफिट होता है ना, उसको बुक नहीं किया। आपने क्या किया है, जो पीएनएल चलता है, बड़ा बड़ा पीएनएल आप देखते हो, उसमें आपका जो प्रॉफिट होता है तो आपको अच्छा लगता है, आप बुक भी कर लेते हो, कई बार आपका बड़ा प्रॉफिट होता है, लेकिन वहीं पे आप देखते हो कि बड़ा बड़ा नुकसान भी मार्केट दे करके आपको चला जाता है, आप कुछ भी नहीं कर पाते हो। इसके बजाय अगर आप छोटे प्रॉफिट के ऊपर में फोकस करोगे तो आप आराम से बड़े प्रॉफिट्स भी ले पाओगे, छोटे प्रॉफिट्स भी ले पाओगे, और जो नुकसान होगा, ठीक है, वो भी आपका उसके कंपेयर में कम हो जाएगा। क्योंकि देखो मार्केट में अब आप देखो इस तरीके से अचानक से कोई मोमेंट आया, आपने इसमें एंट्री बनाया, आपका प्रॉफिट हो गया। एक दिन ऐसा हुआ, दूसरे दिन भी आपको अगर ऐसा लग रहा है कि मार्केट में कल भी जैसे प्रॉफिट हुआ था आज भी ऐसा प्रॉफिट होगा, तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि वहीं पे आप फंस जाते हो और उसी चक्कर में कल सपोज आपने बीस हज़ार का प्रॉफिट बनाया, ठीक है, आपने बीस हज़ार का प्रॉफिट बनाया और आज आपका जो प्रॉफिट है ना वो सिर्फ दो हज़ार रुपये हुआ है, तो आपको ऐसा लग रहा है कि मेरा यहाँ पे अठारह हज़ार रुपये का नुकसान हो रहा है, जबकि हो नहीं रहा है, ये सिर्फ आपको लग रहा है। और उसी चक्कर में आप जो छोटा प्रॉफिट मार्केट ना आपको दे रहा है ना स्मॉल प्रॉफिट, उसको बुक नहीं करते हो और फिर जो है अल्टीमेटली वो दो हज़ार का प्रॉफिट भी पाँच हज़ार के नुकसान में तब्दील हो जाता है। और अल्टीमेटली आप जब क्लोज करते हो अपने सेटअप को तो वहाँ पे कहीं ना कहीं नुकसान कर लेते हो। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनको आपको इम्प्रूव करना पड़ेगा अगर आप जो है लॉस रिकवर करना चाहते हो। तो हम लोग एक-एक करके चीज़ों के बारे में समझते हैं। सबसे पहले अगर हमें लॉस रिकवर करना है तो हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सपोज कि मैं मानता हूं कि आप जो है एक लाख कैपिटल मार्केट में लेकर के आ रहे हो और आप उससे अपना लॉस रिकवर करना चाहते हो। तो देखो सबसे पहले चीज़ कि लॉस रिकवर ये जो वर्ड है ना, इसके चक्कर में आप पढ़ना मत कभी भी, है ना। रिकवर का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि आपने जो है अचानक से ही कोई जो है रातों रात ही आपने एक लाख रुपए लगाया और आपका पाँच लाख बन गया, आपका लॉस भी रिकवर हो गया प्लस चार लाख का आपका जो है यहाँ पे प्रॉफिट हो गया, ठीक है। सपोज कि आपका एक लाख का लॉस था, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। रिकवर का मतलब ये होगा कि आपने जो नुकसान कर दिया ना, आप सबसे पहले उस चीज़ को बोलो, क्योंकि अगर आप रिकवर के चक्कर में फंसे रहोगे तो वहाँ पे कहीं ना कहीं नुकसान करोगे, लेक करोगे और एग्रेशन होगा आपके माइंड में ना। आप क्या करोगे, मार्केट से बदला लोगे कि मैं ना जो मेरा नुकसान हुआ है वो तेरे से वापस लेने वाला हूँ। तो इस चीज़ को आपको ख़त्म करना है, आपको एक नई शुरुआत करनी है। तो मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि आपको सपोज आप एक लाख के कैपिटल से स्टार्ट करो, ठीक है। तो आपने क्या किया, एक लाख कैपिटल डिप्लॉय किया है अपने अकाउंट में, ठीक है। आपने एक लाख से शुरू किया है, तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले, ठीक है, सबसे पहले ये जो आपने एक लाख डाला है ना, इसका आपको दो हिस्सा कर लेना है, ठीक है। इसका क्या कर लेना है, दो हिस्सा कर लेना है और दोनों हिस्सों से आपको अलग-अलग ट्रेडिंग करनी है। पहला स्टेप आपको मैं बताने वाला हूँ वो ये है कि आपको क्या करना है, सबसे पहले जब भी आप ट्रेड लेते हो उससे पहले दिन का जो मार्केट का डेटा होता है ना, उसको एनालाइज करना है। आप पहले किस तरीके से ट्रेड करते थे वो सारी चीज़ छोड़ दीजिए। अब आपको जो तरीका मैं बताने जा रहा हूँ ट्रेड करने का, एक सही तरीका, वो आपको क्या करना है, सबसे पहले जिस भी दिन आप ट्रेड कर रहे हो उससे एक दिन पहले का आप जो है मार्केट के जो डेटा है ना उनको एनालाइज कीजिए। मार्केट में कल क्या हुआ था और आज क्या हो सकता है उसकी एक पॉसिबिलिटी बनाइए और उसके बाद में जो है ट्रेड के बारे में सोचिए, ठीक है। दूसरी चीज़, अब देखो आपने पचास हज़ार से आप यूज़ कर रहे हो, आपका यहाँ पे जो पहली चीज़, दूसरी चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ वो ये होगा कि आपका जो बिग टारगेट होगा, ठीक है, जो बिग प्रॉफिट होगा ना वो आपका सेकेंडरी टारगेट होगा, ठीक है। यानी जो बड़ा प्रॉफिट होगा ना वो आपका सेकेंडरी यहाँ पे टारगेट होगा। जो पहला आपका टारगेट होगा वो आपका रहेगा सर स्मॉल प्रॉफिट, ठीक है। आपको छोटे-छोटे प्रॉफिट्स को क्या करना है, बुक करना है। अब सपोज कि 2000 का प्रॉफिट ले लिया, 3000 का प्रॉफिट ले लिया, ठीक है। लॉस भी छोटा लेना है, प्रॉफिट भी छोटा लेना है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें बड़ा नुकसान नहीं लेना है। बड़े नुकसान से अच्छा है कि आप छोटे-छोटे प्रॉफिट लेके मार्केट से निकल जाओ। ये चीज़ आप कई बार करोगे तो आपको समझ भी आने लग जाएगा, धीरे-धीरे आपको जो है सारी चीज़ें समझ में आने लग जाएगी। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसको हम लोग बोलते हैं सेटअप, इसके बिना कभी भी आपको ट्रेड नहीं लेना है। अब ज़्यादातर ट्रेडर देखे आपने जो है ये चीज़ मैंने देखा है कि आप जब भी ट्रेड लेते हो ना तो इस तरीके से जब मार्केट में बड़ी बड़ी कैंडल बनती है बड़ी बड़ी कैंडल बनती है तो सब लोग यहाँ पे क्या करते हैं, बाइंग करते हैं, दबा के बाइंग करते हैं। आपने भी जो है बाइंग किया, ठीक है, आपने बाइंग किया, जैसे बाइंग किया ना मार्केट अचानक से कोई एक ऐसी रेड कैंडल देगा जो कि आपका स्टॉप लॉस अगर होगा यहाँ पे तो वो खा जाएगा, या फिर आप जो है पैनिक होकर के मार्केट से वैसे ही बाहर हो जाओगे। तो कभी भी आपको जब इस तरीके से बड़ी बड़ी कैंडल बनती है ना, उनमें नहीं घुसना है, आपको प्रॉपर वेट करना है और वेट करने के बाद में जब आपका सेटअप बने ना तभी आपको एंट्री करना है, ठीक है। पहले आप जिस तरीके से भी ट्रेड करते थे उस चीज़ को भूल जाइए, नए तरीके से शुरुआत कीजिए। सारी चीज़ों का आप जो है यहाँ पे अच्छे से चीज़ों को फॉलो करोगे तो अपना लॉस भी रिकवर होगा और एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर की जर्नी शुरू करोगे। एक चीज़ आप हमेशा दिमाग में रखिए कि option trading ना जितना इजी आपको लगता है उतना इजी नहीं होने वाला है। जितना जो पीएनएल आपको दिखाई देता है ना, जब आप दूसरों के पीएनएल देखते हो तो आपको लगता है कि बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा जो है इसमें पैसा बनता है, तो ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं होने वाला है। ये चीज़ तो अपने को दिमाग में रखनी पड़ेगी। आपको यहाँ पे जो है आराम से ट्रेड करना पड़ेगा, आराम से चीज़ों को सोच करके अपना जो है ट्रेड लेना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ जो कैंडल है उनको देख कर अगर आप एंट्री कर रहे हो तो अभी भी आप मार्केट में कुछ भी नहीं सीखे हो, ठीक है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ कैंडल को देखते हो, ग्रीन कैंडल बन गई तो बाई कर लेता हूँ, रेड बनी तो मैं सेल कर देता हूँ, इससे कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। बाकी आप खुद समझदार हो, आप जो है ट्रेड कर रहे हो मार्केट में, ये चीज़ें आपको छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आपको इम्प्रूव करेगी, ठीक है। और यहाँ पे जो चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो है आपका सेटअप, ठीक है। तो इसको डिलीट करके हम लोग सेटअप के बारे में डिस्कस करते हैं कि जब भी हम लोग एंट्री लेते हैं तो कोई एक ऐसा सेटअप हमें मिल जाए, मैजिकल सेटअप, जो कि आपका ना मार्केट में नुकसान भी नहीं होने दे और आपका जो स्टॉप लॉस होगा ना वो भी बहुत छोटा हो और टारगेट भी अच्छा खासा आपको जो है दिला दे। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर में ना प्राइस एक्शन आती है, ठीक है। प्राइस एक्शन तो होता ही होता है और प्राइस एक्शन के साथ साथ में आपके कुछ टूल्स रहेंगे उनको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अब देखो मार्केट के अंदर में ना बहुत सारी एक्टिविटी होती रहती है जो कि एक साथ होती है, डायनेमिक होती है। उन चीज़ों को हमें रीड करने के लिए देखो क्या क्या चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है। पहली हमें ज़रूरत पड़ने वाली है, पहली हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है, ये हमें पड़ने वाली है सर option chain की, ठीक है। आपको option chain को देखना आना चाहिए। इसके ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बना चुका हूं कि option chain को देख करके मार्केट में, लाइव मार्केट में भी मैंने समझाया हुआ है कि option chain को देख करके आप मार्केट में किस प्रकार से एंट्री बना सकते हैं। दूसरी चीज़, आपका कोई ऐसा इंडिकेटर होना चाहिए जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ कंफर्मेशन दे, जैसे कि ईएमए हो गया या फिर जो है आरएसआई हो गया, ठीक है। तो इनका सहारा आप ले सकते हो जिससे आपका जो सेटअप होगा उसमें एक्यूरेसी थोड़ा बढ़ता जाएगा। तीसरी चीज़ कि यहाँ पे आपका एक और टूल होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिब रिट्रेसमेंट बोलते हैं, या इसको आप सिंपल भाषा में फिबोनाची भी बोल देते हो। तो ये क्या होता है, ये बेसिकली वो लेवल्स होते हैं जो कि प्रॉपर आपको बताता है कि कहाँ पे मार्केट का सपोर्ट बना हुआ है, कहाँ पे मार्केट का रेजिस्टेंस बना हुआ है, जहाँ से मार्केट में आपको जो है यहाँ पे आपका जो है ब्रेकआउट हो सकता है, ब्रेकडाउन हो सकता है। जो लेवल्स होते हैं ये प्रॉपर आपको जो है ये फिबोनाची टूल बताता है, ठीक है। तो पहली चीज़ मैंने बताई आपको सेटअप के अंदर में, देखो प्राइस एक्शन तो है ही, ठीक है। प्राइस एक्शन के साथ साथ में हमें क्या चाहिए वो चीज़ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो इसके अंदर में हमें चाहिए option chain, दूसरा आपका कोई एक ऐसा इंडिकेटर जो कि आपको ट्रेड लेने में, यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप उस इंडिकेटर के ऊपर में डिपेंड हो, लेकिन जब भी आप एंट्री बनाते हो उस समय आपका एक कंफर्मेशन हो जाएगा जिससे आपका जो एक्यूरेसी होगा वो बढ़ जाएगा। तो सपोज ए में हो गया या फिर जो भी है आप आर एस I use करते हो तो आर एस I का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर आप इन चीज़ों का यूज़ नहीं करना चाहते हो, बिल्कुल ही आप जो है नए ट्रेडर हो या फिर आप जो है इन चीज़ों के बारे में बिल्कुल नहीं जानते हो, तो टेलीग्राम में जाइए, मैसेज कीजिए और वहाँ पे जो हमारी क्लासेस होती है उनको भी आप आराम से ज्वाइन करके सारी चीज़ें एक एक करके सीख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। और यहाँ पे जो तीसरी चीज़ है वो भी आपको जो है अपना माइंडसेट लगाना पड़ेगा, ठीक है। मार्केट के अंदर में जब भी आप ट्रेड लेते हो, ठीक है, तो आपका प्राइस एक्शन, ये जो आरएसआई हो गए या फिर इंडिकेटर्स हो गए, ये सारी के सारी जो चीज़ें होती है ना, ये 40% होते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये टूल्स हो गए, प्राइस एक्शन हो गया है, ये सारे के सारे जो चीज़ें होती है सिर्फ और सिर्फ 40% होता है। बाकी जो चीज़ होती है वो 60% होता है आपका माइंडसेट। आप कहाँ पे क्या सोच रहे हो ये डिपेंड करता है। क्योंकि देखो मार्केट के अंदर में कोई ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे कोई जो है सारा काम मशीन से ऑपरेट हो रहा है। यहाँ पे भी जो है दो ही लोग हैं, एक बायर है और एक सेलर है, ठीक है। मार्केट के अंदर में ये दो लोग हैं जो कि मार्केट को कभी ऊपर कभी नीचे इस तरीके से करवाते हैं। तीसरा कि आपके सवाल जो है ये भी होंगे कि मार्केट में ऑपरेटर्स भी होते हैं, तो हाँ मार्केट में ऑपरेटर्स भी होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि मार्केट में आपको ऑपरेटर्स हर दिन तंग करते हैं, ऐसा नहीं होता है। मार्केट में जब ऑपरेटर्स आएंगे तो आपको उनकी एक्टिविटी दिख जाती है। तो ये चीज़ है कि अगर आपको ये चीज़ मार्केट में समझ में आ गया कि बायर्स कहाँ बैठे हैं, सेलर्स कहाँ पे बैठे हैं। अब सपोज कि यहाँ पे आप देखो इस तरीके से मार्केट ऊपर की तरफ में जाता है और एक ऐसा लेवल आता है जहाँ पर कि मार्केट रुक जाता है। अब आपको पता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, तो आप आराम से मार्केट को प्रिडिक्ट कर पाओगे, क्योंकि आपको भी पता है कि मार्केट ना यहाँ से देखो, यहाँ से आपको समझ में आएगा, ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम मैं यूज़ कर रहा हूँ तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ से पहले सेलिंग चालू होता है, मार्केट नीचे जाता है, फिर यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट होते हैं, ऊपर की तरफ में जाता है। तो ये सारा का सारा जो सप्लाई डिमांड का जो एरिया है ये आपको समझ में आना चाहिए। और ये कब समझोगे आप, जब आपको ये चीज़ पता चलेगा कि मार्केट में बायर्स कहाँ पे है, सेलर्स कहाँ पे है, ठीक है। तो एक आपका जो माइंड सेट है वो आपको कहीं ना कहीं जो है ट्रेड दिलाने में मदद करता है। तो सेटअप के अंदर में जो चीज़ें थी ना वो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको ही ध्यान में रख के आपको ट्रेड करना पड़ेगा, ठीक है। तो option chain में आपको option chain में देख लिया कि मार्केट का जो व्यू है, जो ट्रेंड है वो आज ऊपर की तरफ में है, तो आपका जो एंट्री रहेगा, आपका जो फोकस रहेगा ट्रेड करने का वो आपका कॉल साइड की तरफ में रहेगा। और सपोज़ कि अगर ऐसा नहीं होता है, उल्टा हो जाता है, तो आपका पुट साइड में आपका जो है एंट्री बन जाएगा। साथ ही साथ में जैसे कि मैंने आपको बताया कि आरएसआई का यूज़ कर सकते हो या फिर आप जो है ईएमए का कंफर्मेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। एंड उसी के साथ में एक जो टूल होता है इसको हम लोग बोलते हैं फिब रिट्रेसमेंट या फिर फिबोनाची, इसका यूज़ करके आप ये चीज़ पता कर सकते हो कि मार्केट में ना ये जो सपोर्ट या रेजिस्टेंस जो एग्जैक्ट बनने वाले हैं ये कहाँ पे बनने वाले हैं। इसके ऊपर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ और आप चाहोगे तो लाइव मार्केट में मैं इसके ऊपर मैं बना करके आपके साथ में शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को जब आप कंबाइन करके एक जो है सेटअप बनाते हो तो ये आपका एक प्रॉपर जो है बाइंग सेटअप बन जाता है, जिसमें कि आपका फाइव स्टार सेटअप बन जाता है, ठीक है। आपका एक फाइव स्टार सेटअप जो है बन जाता है, जिसमें इंक्लूडिंग साइकोलॉजी भी, जैसे मैंने आपको बताया कि माइंडसेट में आप किस तरीके से मार्केट के बारे में सोचते हो, ठीक है। मार्केट में आपको कभी भी नहीं घुसना है, बड़ी बड़ी कैंडल को देख करके, रेड कैंडल ग्रीन कैंडल देख करके बाई नहीं करना है। आपको एक प्रॉपर माइंडसेट लगाना है कि देखो मार्केट ना, अब देखो मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ जिससे आपको क्लियरिटी आएगी और आपको चीज़ें समझ में भी आएगा। अभी मार्केट में क्या हो रहा है, मार्केट इस तरीके से यहाँ से ऊपर की तरफ में गया, ठीक है, मैं मानता हूँ कि ऊपर की तरफ में गया। फिर क्या होता है, मार्केट एक ऐसे लेवल पे जहाँ पे रुक जाता है, तो मेरे को समझ में आ रहा है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है प्रॉफिट बुकिंग हुई है, उसके बाद भी मार्केट नीचे आने की कोशिश कर रहा है। अगर आप यहीं पे देखोगे तो आपको एक चीज़ और समझ में आएगा कि ये एक लेवल है जहाँ पे ना मार्केट ना एक जो है स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है, जिसको हम लोग जो है हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न भी बोल सकते हैं। कुछ इस तरीके से जो है, इस तरीके से जो है आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इसमें आपको जो है ये चीज़ समझ में आएगा कि यहाँ पे ये चीज़ जो है कंप्लीट अगर हो जाती है तो ये नीचे की तरफ में मार्केट आ जाएगा। तो जब आप इस तरीके से दिमाग लगाओगे या फिर जो है अगर आप अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि मार्केट ना पूरा अप ट्रेंड में आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये जो है ट्रेंड लाइन जो है इसका यूज़ करके आपको ये चीज़ पता कर सकते हो। तो ये कई सारी चीज़ें हैं जिससे आप जो है दिमाग जब लगाओगे मार्केट में आपको समझ में आएगा कि कहाँ पे बाइंग हो रही है, कहाँ पे सेलिंग हो रही है, तभी जा कर के मार्केट में आप जो है अपना सही से सेटअप जो है बना पाओगे। और मैंने आपको फिर से बता देता हूँ मैं, है ना, option trading जो होता है वो ईजी नहीं है, ठीक है। ये हार्डेस्ट वे है टू मेक इजी मनी। तो ये चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि option trading इतना आसान नहीं है जितना कि आपको जो है रील्स में दिखता है या फिर जो है यूट्यूब पे दिखता है। आपको इसके अंदर में मेहनत करना पड़ेगा। जहाँ पे चीज़ें आपको जो है ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे मेरे को नहीं समझ में आ रहा है, तो आप जो है बेशक मेरे को टेलीग्राम पे मैसेज कीजिए और जा करके वहाँ पे सारी चीज़ें पूछ सकते हैं, ठीक है। जो भी लाइव मार्केट का अपडेट है वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो लॉस रिकवर करने का जो प्रोसेस है वो आपको स्टेप बाय स्टेप में एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ कि सबसे पहले सपोज कि अगर आप एक लाख से जो है अपना लॉस रिकवर करना चाहते हो तो दो हिस्सों में सबसे पहले उसको डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। तो ये दूसरा हिस्सा हो गया। आप पहले हिस्से से पहले ट्रेड शुरू कर दीजिए और आपको जो है इन सेटअप को फॉलो करना है। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया है कि आपको सेटअप को फॉलो करना है, आपको जो छोटे-छोटे प्रॉफिट्स को बुक करना है और आपको जितना हो सके ना छोटा-छोटा स्मॉल जो है आपको एसएल लेना है, ठीक है। बहुत ही छोटा स्मॉल एसएल आपको लेना है और आपको ट्राई करना है टारगेट। अगर आप जो है आप काफ़ी टाइम से नुकसान कर रहे हो तो आप वन इज टू टू को आराम से यूज़ कर सकते हो, जिसमें कि आपका सपोज कि आपने एक रुपये का आपका एसएल रहेगा और दो रुपये का आपका टारगेट रहेगा, ठीक है। तो वन इज टू टू का आप जो है यहाँ पे टारगेट और एसएल का यूज़ कर सकते हो। बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं क्योंकि देखो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सो इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। इसका जो नेक्स्ट पार्ट आने वाला है वो बहुत ही जल्द आने वाला है। अगर ये वीडियो आपको जो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, जिससे मेरे को भी पता चले कि हाँ आपका रिस्पॉन्स अच्छा है, जिससे मैं इसका सेकंड पार्ट भी लेकर के आने वाला हूँ।